हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट लेक्चर में हमने ये फंक्शन इंसर्ट फंक्शन बनाया था। तो इस इंसर्ट फंक्शन को हमने चॉइस वन में अपने कॉल किया था। अच्छा, मुझे यहाँ पर एक गेट सी एच और लगाना पड़ेगा। गेट सी एच मैं क्यों लगा रहा हूँ? देखिए, जब मैं इस इंसर्ट फंक्शन को कॉल करूँगा तो मुझे एक मैसेज मिलेगा। कौन सा मैसेज मिलेगा? नोड एडेड सक्सेसफुली। अब मान लीजिए अगर मैं गेट सी एच ना लगाता, मान लीजिए ये गेट सी एच नहीं है तो ये ब्रेक चलता। ब्रेक चलने के तुरंत बाद हमारा ये व्हाइल लूप चलता फिर से, और सिस्टम सी एल एस की वजह से स्क्रीन जो प्रीवियस वाली होती वो क्लियर हो जाती। तो जो मैसेज मुझे दिखना चाहिए था कि नोड एडेड सक्सेसफुली, इस वाले प्रिंटअप की वजह से ये नहीं दिख पाता, क्योंकि ये इतना काम फास्ट होता। तो इसलिए हमने यहाँ पर एक गेट सी एच लगा दिया है ताकि स्क्रीन जो है, जब तक मैं कोई भी कैरेक्टर इंटर ना करूँ तो स्क्रीन रुकी रहे और मुझे वो मैसेज दिख जाए कि हमारा नोड इंसर्ट हो चुका है। तो गेट सी एच हम यहाँ पर एक लगा दिए हैं, राइट। अब हम आज फंक्शन जो बनाने वाले हैं वो फंक्शन मैं बनाऊंगा शो लिस्ट, राइट। तो सबसे पहले चलिए इस फंक्शन से मुझे कुछ रिटर्न नहीं करना है, क्योंकि हम लिस्ट को अपने प्रिंट कर रहे हैं, है ना। हम नोड ऐड या डिलीट नहीं कर रहे हैं कि हम अपनी लिस्ट में कुछ चेंजेस कर रहे हैं। लिस्ट में हमें चेंजेस कुछ करना नहीं है, सिर्फ जितने भी नोड्स होंगे हमारी लिस्ट में उनको प्रिंट करना है। तो मैं यहाँ पर फंक्शन बना लेता हूँ, लेट से शो लिस्ट, और डी लगा दूंगा doubly linked list के लिए, है ना। और मुझे क्या करना पड़ेगा इसमें, अब तो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। मुझे एक यहाँ पर हेड इस तरह से मेन फंक्शन से कॉल करते समय पास करना पड़ेगा। जो हेड है हमारी लिंक लिस्ट को पॉइंट कर रहा है, है ना। अब मैं क्या करूँगा, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर चेक कर लूँगा, if head equal to equal to null है तो हमारी लिस्ट क्या है, इम्पटी है। तो मैं यहाँ पर एक मैसेज दे देता हूँ कि लिस्ट is empty. Else में मुझे क्या करना पड़ेगा, तो देखिए इल्स में अब मैं यहाँ पर आ जाता हूँ और यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले तो मैं ये सब चीज़ें क्लियर कर देता हूँ यहाँ से, ठीक। मान लीजिए कि ये हमारे पास लिस्ट इस तरह से है और हमारे पास हेड मिल गया है, तो मुझे जो हेड जिस नोड को पॉइंट कर रहा है उसके डेटा को एक्सेस करके प्रिंट करना है। फिर मुझे इस वाले नोड को एड्रेस चाहिए, तो मैं क्या करूँगा कि मैं एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लेता हूँ और मैं उसको एक एक करके आगे बढ़ाता चलूँगा। देखिए हम यहाँ पर हेड को आगे नहीं बढ़ाएंगे। आप ये सोच सकते हैं कि मैं हेड को भी तो आगे बढ़ा सकता हूँ। देखिए आप हेड को आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन इस केस में आप बढ़ा देंगे और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
लेकिन अगर मान लीजिए आप इंसर्ट के केस में या मान लीजिए आपको डिलीट करना है और उस केस में अगर आप हेड को आगे बढ़ा रहे हैं तो बाद में आपको हेड रिटर्न करना पड़ेगा ना। मान लीजिए आप इस नोड को डिलीट कर रहे हैं, आपने हेड को यहाँ तक बढ़ा दिया, इसको डिलीट कर दिया और हेड रिटर्न कर दिया, तो उस टाइम पर तो आपका हेड पहले वाले नोड को पॉइंट तो नहीं कर रहा है ना। इसलिए हेड को कभी भी चेंजेस मत करो। हेड हमारी जिस लिंक लिंक लिस्ट के पहले नोड को पॉइंट करो उसको डिस्टर्ब ही मत करो। अगर आपको कुछ भी ऑपरेशन में परफॉर्म करना है आगे वाले नोड में तो आप एक टेम्परेरी वेरिएबल ले लो और उसमें हेड को रख दो, तो वो वेरिएबल भी टेम्परेरी वेरिएबल इस पहले वाले नोड को पॉइंट करेगा और आप उसको बढ़ाते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पर एक वेरिएबल लेता हूँ, लेट से स्ट्रक्ट नोड स्टार टेम्प, और इसमें मैं रख लेता हूँ हेड। तो जो ये टेम्प बना है, जो ये टेम्प है, ये क्या है, ये जो हमारे पास टेम्प है इसका नाम है टेम्प, और टेम्प में हमने हेड रख दिया तो मतलब टेम्प में क्या चला गया होगा, वन थाउजेंड। मतलब जो टेम्प है वो पहले वाले नोड को पॉइंट कर रहा है, है ना। तो अब मुझे इसके डेटा को अगर प्रिंट करना है तो मैं लिखूंगा टेम्प एरो डेटा और टू प्रिंट हो जाएगा। फिर मैं टेम्प को यहाँ पर शिफ्ट करूँगा, यानी कि टेम्प में मुझे इस नोड का एड्रेस रखना है, तो टेम्प में मैं टेम्प का नेक्स्ट रख दूंगा, क्योंकि इस वाले नोड का एड्रेस कहाँ है, नेक्स्ट में है। तो टेम्प में मैं टेम्प का नेक्स्ट रख दूंगा तो टेम्प इस वाले नोड को पॉइंट करने लगेगा। और फिर से मैं टेम्प एरो डेटा करके इस वाले नोड के डेटा को प्रिंट कर दूंगा। और फिर से क्योंकि टेम्प इस नोड को पॉइंट कर रहा है तो मैं टेम्प में टेम्प का नेक्स्ट यानी कि इसको रख दूंगा, तो हो जाएगा थ्री थाउजेंड, तो टेम्प में थ्री थाउजेंड चला जाएगा। तो थ्री थाउजेंड किसका एड्रेस है, इस वाले नोड का एड्रेस है, तो टेम्प इसको पॉइंट करने लगेगा, है ना। तो ये मुझे तब तक करते जाना है जब तक मैं लास्ट नोड में ना पहुंच जाऊं। और जैसे ही टेम्प हमारा लास्ट नोड को पहुंचेगा तो इसके मैं डेटा को एक्सेस कर लूँगा, और फिर से जब मैं टेम्प में टेम्प का नेक्स्ट रखूँगा तो टेम्प में क्या चला जाएगा, नल चला जाएगा और हमारा लिंक लिस्ट एंड हो जाएगा। तो मुझे वो लूप तब तक चलाना है जब तक टेम्प में नल नहीं आ जाता, है ना। सिंगली लिंक लिस्ट में भी हमने आपको बताया था। तो मैं क्या कहूँगा, वाइल जब तक, जब तक टेम्प में temp is not equal to null, यानी कि जब तक टेम्प में नल नहीं आ जाता हमारे लूप को चलाओ। और सबसे पहले मुझे क्या करना है, मुझे प्रिंट करना है। क्या प्रिंट करना है, मैं लगाऊंगा परसेंट डी, एक स्पेस दे दूंगा, और मुझे क्या प्रिंट करना है, टेम्प का जो डेटा है उसे प्रिंट करो, जो टेम्प का डेटा उसे प्रिंट करो, और टेम्प में टेम्प का नेक्स्ट रखो, है ना। तो इस तरह से हमारा जो भी लिस्ट है वो प्रिंट हो जाएगा। और लिस्ट को प्रिंट करने से पहले मैं यहाँ पर एक मैसेज लिख देता हूँ कि लिस्ट इज़, और मैं यहाँ पर बैक स्लैश एन दे देता हूँ ताकि दूसरी लाइन से लिस्ट प्रिंट हो। ठीक, तो मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा, इस फंक्शन को मुझे कॉल करना है। तो शो लिस्ट जो फंक्शन है ये कहाँ पर है, देखिए सेवन नंबर चॉइस पे। तो मैं सेवन नंबर पे जाऊँगा यहाँ पर और शो लिस्ट को कॉल करूँगा और मैं लगाऊंगा गेट सी एच, है ना। तो क्या हमारा काम हो गया? चलिए मैं प्रोग्राम को रन कर देता हूँ और देखते हैं। तो मैंने यहाँ से किया कंपाइल एंड रन। अच्छा, शो लिस्ट में मुझे हेड पास करना पड़ेगा ना जब मैं कॉल कर रहा हूँ तो, उसीलिए देखिए यहाँ मैसेज हमें मिल रहा है जो एरर है, too few arguments to function show list. हमने शो लिस्ट फंक्शन में जो आर्गूमेंट्स पास करना है वो कम पास किए हैं, टू फ्यू आर्गूमेंट्स है ना, तो हमने पास ही नहीं किया था। तो ये देखिए हमारा प्रोग्राम यहाँ से रन हो गया है। I hope कि आपको ये सारी चीज़ें चॉइस दिख रही हैं। तो अगर मैं सेवन इंटर करूँ तो अभी तो हमारे पास लिस्ट में कोई डेटा है ही नहीं, है ना। और अब मैं वन चॉइस इंटर करता हूँ, तो लेट से मैं टेन इंटर करता हूँ, तो देखिए कह रहा है नोड सक्सेसफुली इंसर्टेड। और अब अगर मैं सेवन चॉइस इंटर करूँ तो देखिए मुझे टेन यहाँ से प्रिंट हो रहा है। फिर से मैं वन इंटर करता हूँ चॉइस और मैं ट्वेंटी इंसर्ट करता हूँ तो मिल रहा है नोड सक्सेसफुली इंसर्टेड। अगर मैं सेवन इंटर करता हूँ देखिए ट्वेंटी टेन मिल रहा है। फिर से वन अगर मैं इंटर करके थर्टी इंटर करता हूँ, लेट से मैं एक और इंटर करता हूँ फोर्टी, लेट से मैं एक और इंटर करता हूँ फिफ्टी, हमने फाइव नोड इंसर्ट कर लिए। देखिए वो सारे के सारे फाइव नोड यहाँ पर इंसर्ट हो रहे हैं और सारे नोड देखिए पहले इंसर्ट हो रहे हैं, है ना। अगर मैं सिक्सटी इंसर्ट करूँ तो sixty as a first node insert होगा, क्योंकि जो वन पर चॉइस पर कोडिंग है वो स्टार्ट में इंसर्ट करने की है। देखिए सिक्सटी इंसर्ट हो, तो इस तरह से हमारा काम हो रहा है। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा और मिलते हैं आपको अपने अगले वीडियो में। And thank you so much.